हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो आज का इस वीडियो बनने वाला है ड्रॉयड कैम के ऊपर। आपने ये नाम मेरे मुंह से काफ़ी बार सुना होगा। ड्रॉयड कैम मैं यूज़ करता हूँ एक एंड्रॉयड फ़ोन, जैसे कि मेरा ये एक एंड्रॉयड फ़ोन है, जिसको नॉर्मल एक एंड्रॉयड फ़ोन है, पुराना वाला एंड्रॉयड फ़ोन को यूज़ करना है एक webcam की तरह। विदाउट आपके पास अगर webcam नहीं है आपके पीसी में, लैपटॉप में तो वैसे भी webcam होता है, तो आपके पीसी में अगर webcam नहीं है तो आप कैसे यूज़ करें। जैसे काफ़ी लोगों का ऑनलाइन क्लासेस वगैरह होता है तो उन लोगों को भी ज़रूरत पड़ता है। अगर आप अभी लॉकडाउन की वजह से कहीं बाहर जा नहीं पा रहे हैं परचेज करने के लिए, या आपके पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, परचेज करना ही नहीं, अगर अच्छे से अच्छे webcam लेने जाते हैं तो कुछ साढ़े चार, पाँच हज़ार, सात हज़ार ऐसे अलग अलग प्राइस होता है और काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक जाता है वो प्राइस। तो आपको कैसे एक एंड्रॉयड फ़ोन का, एंड्रॉयड फ़ोन तो आपको घर पे होगा ही, तो आप अगर आप जूम ऐप वगैरह यूज़ कर रहे हैं या फिर गूगल मीटिंग वगैरह यूज़ कर रहे हैं आपको क्लासेस के लिए, तो आप उसमें कैसे आपको एक एंड्रॉयड फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, तो मैं आपको इसका ही पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो आपको मैं लिंक में प्रो एपीके वगैरह भी उसका दे दूंगा, जो प्रोफेशनल उसका प्रो वर्जन है वो आपको मिल जाएगा पूरा, और आपको लिंक मिल जाएगा। और पूरा ये वीडियो जब तक खत्म होगा उसके बीच में मैं कहीं पासवर्ड बता दूंगा, जो जिप फाइल होगा जो लिंक में आपको मिलेगा उसका पासवर्ड बता दूंगा आपको, तो आप खोल के इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। पूरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस वगैरह मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल RexTopia में आशीष दास। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और पूरा वीडियो देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको नीचे मिलेगा सब्सक्राइब का बटन, उसके राइट साइड में होगा बेल आइकन, आपको बेल आइकन प्रेस करना है और नोटिफिकेशन ऑल को ऑन करना है। तो हमारा सारा जो नया नया वीडियोज आएंगे टेक्नोलॉजी रिलेटेड और इंडियन जुगाड़, जो इसको बोल रहे हैं इंडियन जुगाड़ मेरे हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, जो भी ऐसे सब अलग अलग वीडियोज आएंगे नए नए, तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे क्या करना है पूरा प्रोसेस। सबसे पहले हम लोग एंड्रॉयड फ़ोन में जो है हमारा, उसमें हमारा एपीके जो फाइल है उसका जो प्रो एपीके है उसको इंस्टॉल कर देंगे। आपको प्ले स्टोर से भी मिल जाएगा, पर उसमें प्रो फीचर्स वगैरह पूरा नहीं मिलेगा। तो मैं आपको प्रो एपीके दे दूंगा, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं उसका। ड्रॉयड कैम का ये रहा, डाउनलोड कर सकते हैं, बट मैं आपको उसका एपीके दे देता हूं, आप उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं या प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग जाएंगे हमारा जहां पे एपीके है उसको इंस्टॉल करेंगे। ये रहा एपीके। तो ड्रॉयड कैम एक्स को इंस्टॉल करना है मुझे, तो मैं सिंपल इंस्टॉल कर लूंगा अभी।
जैसे ही इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हुआ, हम इसको डन कर देते हैं। डन करने के बाद बाहर आ जाएंगे और हमारा फोन के सेटिंग में चले जाएंगे। फोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट में। अबाउट में जाके आपको सॉफ्टवेयर्स में, मेरा ये सैमसंग का फोन है तो ऐसा ही प्रोसेस, आपका वीवो ओप्पो वगैरह कुछ भी होगा तो आप उसमें अबाउट में चले जाइए, सॉफ्टवेयर में चले जाइए, आपको सॉफ्टवेयर में बिल्ड नंबर दिख जाएगा। ये जैसे कि ये बिल्ड नंबर दिख रहा है, आपको इस पे चार पांच बार क्लिक करना है। मेरा पहले से एक्टिवेट, तो आपको ऐसे ही चार पांच बार क्लिक करना है तो आपका एक्टिवेट हो जाएगा। फिर आप बैक आ जाइए, आपका डेवलपर मोड दिख जाएगा। मेरा इधर नीचे दिखा रहा है, आपका उधर ही कहीं पे दिखाएगा। आपको डेवलपर ऑप्शंस में जाना है। डेवलपर ऑप्शंस में जाके आपको ये पहले से बंद होगा, आपको इसको टर्न ऑन कर लेना है डेवलपर ऑप्शंस को। फिर आपको OEM वगैरह अनलॉक की जरूरत नहीं है। आपको अगर जरूरत है OEM unlock करने की, OEM unlock ज्यादातर अपने यूज करते हैं रूटिंग करने के लिए फोन को। आपको रूटिंग का वीडियो चाहिए तो आप बता देंगे मुझे कमेंट में, मैं आपको रूटिंग का वीडियोज भी बना दूंगा, आपका कैसे करना है अलग अलग फोन्स को रूटिंग। हाँ, आपको अभी इस इसमें आपको यूएसबी डिबगिंग दिख रहा होगा, इसको ऑन कर लेना है। अभी यूएसबी डिबगिंग ऑन हो चुका है। अभी फोन में हमारे पास कुछ काम है नहीं अभी फिलहाल। आपको खाली ड्रॉइड कैम को एक बार ऑन कर लीजिए। देख सकते हैं आपको, अगर आपको वाईफाई से कनेक्ट करना, आपका पीसी और, और मोबाइल अगर एक ही वायरलेस नेटवर्क से कनेक्टेड हैं, अगर एक ही नेटवर्क से कनेक्टेड हैं तो आप इसको, ये आईपी एड्रेस है, जैसे ये नीचे दिख रहा है one ninety two one six eight one dot five करके दिखा रहा है ये आईपी एड्रेस, इससे आप कनेक्ट कर सकते हैं ब्राउजर के थ्रू, वरना आप केबल से भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मेरे केस में ये मैं यूज कर रहा हूँ 2.5 का केबल android का। आपका अगर टाइप सी वगैरह भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो प्रोसेस अभी मोबाइल का खत्म हो चुका है। अभी हम पीसी में जो इंस्टॉलेशन करेंगे उसका प्रोसेस देखने वाले हैं। पीसी में जो ड्रॉइड कैम एक्स का जो एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे सॉफ्टवेयर, उसका मैं दिखाने वाला हूँ आपको। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने फोन में ड्रॉइड कैम के ऐप को ऑन करके छोड़ दिया। पावर ज़्यादा ना यूज करे इसके लिए मैं डिम मोड को यूज करूंगा। तो ऐसे डिस्प्ले डीम होकर रहेगा। देख सकते हैं आप, डिस्प्ले तो चालू है पर ब्राइटनेस पूरा लो पे चला गया है, डीम हुए। अभी हम कनेक्ट करेंगे पीसी पे। हमारा ये डेटा केबल जो है नॉर्मल, तो ये मैं कनेक्ट करूंगा फोन में। मैं वाईफाई से यूज नहीं कर रहा हूं, आप लोगों को वाईफाई में कैसे यूज करना है उसका भी प्रोसेस बता दूंगा। और मैं फिलहाल यूज कर रहा हूं डेटा केबल वाला, क्योंकि डेटा केबल में डेटा ट्रांसफरिंग ज्यादा फास्ट होता है और मेरे नेटवर्क पे कोई वाईफाई का नेटवर्क पे कोई भी लोड नहीं पड़ेगा। तो चलिए मैं चालू करते हैं अभी पीसी में इंस्टॉलेशन। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम अभी पीसी में आ चुके हैं। तो पीसी में ये रहा ड्रॉइड कैम का जिप फाइल और ये रहा एडीबी का फाइल। एडीबी का फाइल क्यों ज़रूरत है मैं आपको बता दूंगा बाद में। ये ड्रॉइड कैम को पहले हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है, ये रहा। तो हमें ड्रॉइड कैम में हमें जाना है, सीधा ड्रॉइड कैम के अंदर जाना है। ये रहा उसका ई एक्स ई फाइल। ये आपका जो मैं आपको दे दूंगा लिंक में ए पी के फाइल है, ये मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए।
और ये रहा इसका A P E X E file. तो ई एक्स ई फाइल को हमें इंस्टॉल करना है। नेक्स्ट इंस्टॉल। मैं लोकेशन चेंज कर रहा हूँ क्योंकि मेरे सारा फाइल्स मैं डी ड्राइव में इंस्टॉल करता हूँ। तो डी ड्राइव में ड्रॉइड कैम करके फोल्डर पहले से ही था, मैंने इसको अनइंस्टॉल कर दिया था। तो ये हो गया इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट। फिर आपको फिनिश कर देना। अभी इसमें काम खत्म हो चुका है हमारा। अभी ड्रॉइड कैम का ये रहा, तो हम सीधा सीधा ड्रॉइड कैम स्टार्ट कर देंगे। ये हमारा ड्रॉइड कैम स्टार्ट हो चुका है। तो हमें सीधा इधर मैंने यूएसबी पे सिलेक्ट कर रखा है, तो इसके लिए यूएसबी का दिखा रहा है सबसे पहले। हमें वाईफाई में पहले जाना है, अपने वाईफाई का टेस्ट करेंगे सबसे पहले। ये आपको आईपी एड्रेस कॉपी कर लेना और आपको ये four seven forty seven forty seven इसको याद रख लेना है। फिर आपको इधर से ऑडियो अगर आपको ज़रूरत है तो ऑडियो का कर दीजिए क्लिक। आपके फ़ोन के माइक्रोफोन का ऑडियो लेगा वो। मेरे केस में मैं एक्सटर्नल माइक्रोफोन यूज़ करता हूँ ऑडियो के लिए, तो मैंने ऑडियो को बंद कर रखा है, खाली मैं वीडियो सिलेक्ट करा है। तो आपको इधर से सीधा स्टार्ट दबाना है। तो आपको ये केस में सिंपल आपको वाईफाई के केस में आपको ये करना है, आपके फ़ोन के डिवाइस में दिखा रहा होगा एक आईपी एड्रेस, जो आईपी एड्रेस दिखा रहा था आपको इधर डिफ़ॉल्ट आईपी अलग दिखाएगा और उधर आईपी अलग दिखा रहा होगा। उस आईपी को आपको इधर करना है। मेरे फ़ोन में दिखा रहा था 1.5 पर, पीसी में दिखा रहा था 1.10, तो मैंने उसका आईपी चेंज कर दिया। Port as it is same है दोनों में, तो मैंने पोर्ट रहने दिया। अगर वाईफाई में भी फिलहाल सिलेक्टेड है तो ये रहा, कनेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। पर इसमें थोड़ा इसे है कि आगे पीछे थोड़ा हो रहा है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, चल रहा है। बीच बीच में आप देख सकते हैं अटक रहा है थोड़ा थोड़ा। तो अभी हम यूज़ करेंगे यूएसबी से। तो यूएसबी में आपको इधर फिर से अगर ये ब्लैंक होता है जब आपको इधर क्लिक कर लेना है एक बार, ये ओपन हो जाएगा। तो आपको यूएसबी सिलेक्ट करना है। आपने जो एडीबी ऑन किया था, आपने सॉरी आपने जो फ़ोन में डेवलपर मोड ऑन किया था और उसके अंदर यूएसबी डिबगिंग ऑन किया था, वो इसके लिए कि यूएसबी के थ्रू वो काम कर सके। तो आपको इधर ब्लैंक दिखा रहा है, आपको इधर रिफ्रेश कर लेना है एक बार, तो ये लेके आ जाएगा वो। तो हो गया आपका फ़ोन का अभी मॉडल नंबर आ चुका है। आप अब इधर स्टार्ट कर लीजिए। आप अभी देख सकते हैं अभी आगे पीछे कुछ नहीं होगा, अभी फास्ट रहेगा, सब सही रहेगा पूरा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं हाथ हिला रहा हूँ, हाथ हिल रहा है परफेक्टली। तो ये हो गया पूरा प्रोसेस। और दूसरा मैंने आपको और एक चीज़ दिया था इधर, ये जो आपको स्क्रीन के ऊपर इधर दिख रहा है एडीबी का फाइल, ये इसलिए दिया था कि काफ़ी टाइम में जहाँ पे इंस्टॉलेशन होता है, जैसे मेरा डी ड्राइव में इंस्टॉल्ड है ड्रॉइड कैम में, ये एडीबी वाला जो फोल्डर है ये डिलीट हो जाता है, ये काफ़ी बार में ऐसे होता नहीं है। तो आपको एडीबी लिख के एक फोल्डर क्रिएट कर लेना है और ये जो प्लेटफॉर्म के अंदर इसके अंदर जितना भी फाइल्स है इसको कंट्रोल ए करके पूरा कॉपी कर लीजिए और एडीबी फोल्डर के अंदर इधर पेस्ट कर लीजिए। या फिर आपको ये जो तीन फाइल दिख रहा है ये तीन फाइल भी इसमें से लेके आप डाल देंगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये था पूरा प्रोसेस आपको एंड्रॉयड फ़ोन में कैसे यूज़ करना है पूरा, तो मैंने बता दिया। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस वीडियो के लिए टारगेट रखते हैं हम लोग हंड्रेड सब्सक्राइबर्स की और फिफ्टी लाइक्स। मुझे पता है आप लोग कर दोगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।